Hello everyone, welcome to ACE UPPSC। मेरा नाम वंदना सिंह है। इसमें हम जो है सेशन नाइन जो है Lucent General Science का वो कंटिन्यू करेंगे और आज के हमारे चैप्टर है मेटल्स एंड नॉन मेटल्स। तो ये आपका जितना भी UPPSC, BPSC, RO, ARO, State PCS, NDA, CDS, CAPF, RRB, जितने भी आपके एग्जाम हैं उन सब के लिए यूजफुल होगा। तो मेरे पास बहुत सारी क्वेरी आ रही थी कि क्या मैम ये वीडियो जो आपकी वीडियो सीरीज है ये सफिशियंट है या नहीं, सिर्फ यही कर ले तो सफिशियंट है या नहीं। तो ये जो वीडियो सीरीज है इट्स मोर देन सफिशिएंट, लेकिन मेरा आपको एक सजेशन है कि आप जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होते हैं एमसीक्यू, वो जरूर लगाइए। या तो घटना चक्र से लगा लेना या किसी भी कोई भी और कोई बुक हो ऑब्जेक्टिव की, आप उससे लगा लेना। इससे एक फायदा ये है, पहली बात जब ये सारी चीजें पढ़ेंगे और ऑब्जेक्टिव लगाएंगे तो अच्छा खासा रिवीजन हो जाता है और चीजें ना अच्छे से याद रहती है। You can remember the things easily, practice भी हो जाएगी आपकी, एक रिवीजन भी हो जाएगा, प्रैक्टिस भी हो जाएगी और आप चीजें याद भी रख पाएंगे। तो ये मेरा एक सजेशन है, आप इन वीडियो सीरीज को पढ़ने के बाद, जैसे फिजिक्स हम ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं, केमिस्ट्री भी हमारा कंप्लीट होने वाला है, तो उसके बाद हम बायो भी कंप्लीट करेंगे। तो उसके बाद आप जो ऑब्जेक्टिव या एमसीक्यू हैं वो उनको लगा लेना, बस ये करने की जरूरत है। दिस सेशन इज अपने आप में ही ये मोर देन सफिशिएंट है, लेकिन ये कर लोगे तो आपका रिवीजन हो जाएगा, प्रैक्टिस हो जाएगी और चीजें आपको याद रहेंगी। चलिए, मेटल्स पढ़ा था हमने, मेटल्स को हम आगे पढ़ते हैं, फिर उसके बाद हम नॉन मेटल्स पे बढ़ते हैं। तो पहला है कैल्शियम। तो कैल्शियम जो है वो फ्री स्टेट में अकर नहीं होता है, कंपाउंड्स में होता है। कार्बोनेट के कंपाउंड्स हो गए, कैल्शियम कार्बोनेट हो गया, कैल्शियम सल्फेट हो गया, कैल्शियम फॉस्फेट हो गया। तो ये कैल्शियम जो है कंपाउंड्स में होता है। कैल्शियम जो है आपका बोन्स में मिलता है, स्नेल में मिलता है, और ये जो है मेन कंपोनेंट है मिल्क का। तो अगर ये आ जाए कि मिल्क का मेन कंपोनेंट, तो दिस इज कैल्शियम. तो ये इंपॉर्टेंट बात है, आप इसको ध्यान रखना। कभी कभी बोन्स का भी आ जाता है, तो बोन्स का भी कैल्शियम मिलता है। तो कैल्शियम जो है एक्सट्रैक्ट होता है इलेक्ट्रोलाइटिक प्रोसेस की से, कोई ज्यादा याद करने की जरूरत नहीं है आपको इलेक्ट्रोलाइटिक प्रोसेस क्या होता है। Of the fuse mixture of the anhydrous CaCl2 और CaF2। तो मिक्सचर जो होता है C L C, C, C L two का, कैल्शियम क्लोराइड का, और इसका मिक्सचर होता है, ये एटी परसेंट होता है, ट्वेंटी परसेंट, तो उससे एक्सट्रैक्टेड होता है। तो मेन चीज इसमें यही है कि बोन में मिलता है, मिल्क में होता है, इलेक्ट्रोलाइटिक प्रोसेस होता है, और मतलब मिक्सचर होता है सी ए सी एल टू का, सी ए एफ टू का।
दूसरी बात, it is used in removing water which is present in small amount in the alcoholic solution. तो अगर अल्कोहलिक सॉल्यूशन में अगर वाटर है तो उसको रिमूव करने के लिए भी कैल्शियम का काम आ-, आता है। और ये जो है कुछ एलिमेंट जैसे हो गया नाइट्रोजन हो गया, सल्फर हो गया, ऑक्सीजन हो गया, जो स्मॉल अमाउंट में प्रोड्यू-, आ, होते हैं during the process of the metal extraction, उसको भी रिमूव करने के काम में आता है। जैसे आप मेटल एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, कोई आपका मेटल है, उसमें आपका नाइट्रोजन आ गया या फिर सल्फर आ गया या ऑक्सीजन आ गया, तो इन, अ, जो एलिमेंट्स है इनको जो रिमूव करने में जो चीज़ यूज होती है उसको जो आपका मेटल यूज होता है वो भी कैल्शियम होता है। अब कैल्शियम के कुछ कंपाउंड देख लेते हैं। तो कैल्शियम ऑक्साइड, कैल्शियम ऑक्साइड को क्या बोलते हैं, क्विक लाइम। तो ये डायरेक्ट आ जाता है, which one of the following is called as a quick lime, तो इट इज कैल्शियम ऑक्साइड। ये एक यूज होता है, used as a mortar in the construction of the house. तो आपको जो हाउस को बनाने में जो है जो चूना होता है वहां ये यूज होता है। फिर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड सी ए, सी ओ एच टू, जिसको स्लेक लाइम बोलते हैं, और ये ऑब्टेन होता है reacting quick lime with water. तो क्विक लाइम को वाटर के साथ जब मिक्स कर देते हैं तो आपका जो, अ, अ, प्रोडक्ट बनता है उसको हम स्लेक लाइम कहते हैं। तो ये किसके काम में आता है, ब्लीचिंग पाउडर बनाने के काम आता है, कोल गैस के प्यूरिफिकेशन में काम आता है, जो लेड होता है उसको बनाने में काम आता है, और वाइट वॉशिंग जो है घर में आप जो वो चूना वूना वाइट वॉशिंग करते हैं वो उसमें भी काम आता है। नेक्स्ट हो गया आपका ब्लीचिंग पाउडर। नाम ही पता है आपको ब्लीचिंग पाउडर क्या होता है, किसी भी चीज़ की ब्लीच करनी। सी ए ओ सी एल, सी एल इसका फॉर्मूला होता है। ये प्रिपेयर होता है by supplying chlorine gas on slaked lime. Chlorine gas को जब स्लेक लाइम में सप्लाई करेंगे तो आपको ब्लीचिंग पाउडर मिलता है। तो ये किसका, जो पेपर को ब्लीच करने में, गारमेंट को ब्लीच करने में, और ये वाटर प्यूरिफायर की तरह भी यूज होता है। नेक्स्ट हो गया जिप्सम, सबको पता है। तो जिप्सम, अ, क्या होता है कि जिप्सम को जब हीट करते हैं 120 डिग्री सेल्सियस पे तो ये प्लास्टर ऑफ पेरिस में बन जाता है। तो जिप्सम, जिप्सम क्या होता है, C S O four dot H two O, plaster of Paris, Paris वो होता है जब आपको प्लास्टर चढ़ता है ना, जब आपको फ्रैक्चर हो जाता है, जो प्लास्टर चढ़ता है वो सफ़ेद सफ़ेद का जो ऊपर का रहता है पीओपी, और या फिर जब आपके घर में जब, अ, डिज़ाइन बनता है, मतलब वॉल सीलिंग पे या फिर वॉल पे जब डिज़ाइन बनता है पीओपी से, तो वो प्लास्टर ऑफ पेरिस होता है, प्लास्टर जिसको बोलते हैं। तो जिस जिप्सम को जब हीट करते हैं 120 डिग्री सेल्सियस पे तो वो प्लास्टर ऑफ पेरिस में कन्वर्ट हो जाता है। तो क्वेश्चन ये ऐसे भी आ सकता है कि किसको हीट करने पे वो पीओपी में कन्वर्ट होता है, तो किसको हीट करने पे, जिप्सम को करते हैं। और ये जिप्सम को जब हीट करते हैं तो वो किसमें कन्वर्ट होता है, वो पीओपी में होता है। ये किसमें काम आता है, पीओपी बनाने में, प्लास्टर ऑफ पेरिस, और अमोनियम सल्फेट फर्टिलाइजर बनाने में। This is very important.
This is very important कि, अ, जिप्सम किसमें यूज होता है, अमोनियम सल्फेट फर्टिलाइजर, इसको याद कर लो, अमोनियम सल्फेट। कभी-कभी क्वेश्चन ऐसे भी आ जा सकते हैं कि अमोनियम सल्फेट क्या होता है, तो यहाँ याद रखना ammonium sulphate is a fertiliser. फिर होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस, तो ये सेमी हाइड्रेटेड कैल्शियम सल्फे-, अ, सल्फेट होता है और यूज होता है बैंडेज इन सर्जिकल, अ, प्रोसेस और मैन्युफैक्चरिंग स्टैचू। तो स्टैचू आपने देखे होंगे, तो स्टैचू भी प्लास्टर ऑफ पेरिस के जो स्टैचू बने होते हैं, जो सफ़ेद सफ़ेद रंग के आपने देखा होगा प्लास्टर ऑफ पेरिस के, सर्जिकल में यूज होता है, जो आपके पैरों में या हाथ पे कहीं भी फ्रैक्चर हो जाए तो प्लास्टर जो चढ़ता है वहाँ होता है, और ऊपर से ये कंस-, घर के कंस्ट्रक्शन में भी यूज होता है, डेकोरेशन में, कि वॉल, अ, सीलिंग पे हो गया या फिर वॉल पे हो गया, तो यहाँ अलग-अलग जगह होता है। फिर होता है सुपर फॉस्फेट ऑफ लाइम। ये कैसे प्रिपेयर होता है? Prepare from the phosphorite and also the bone of animal, तो एनिमल की बोन से प्रिपेयर होता है। ये एक सुपर फॉस्फेट ऑफ लाइम जो है एक गुड फर्टिलाइजर है जो वाटर में सॉल्युबल होता है and all and so plants and tree absorb easily. तो सुपर फॉस्फेट जो है, जो सुपर फॉस्फेट जो है वो एक तरह का गुड फर्टिलाइजर है, क्योंकि ये है आराम से जो है पानी में जो है वो घुल जाता है और ट्री जो है इसको एब्जॉर्ब करते हैं। फिर नेक्स्ट चीज है कैल्शियम कार्बाइड। कैल्शियम कार्बाइड कैसे बनता है? Prepared by heating quick lime with coke. तो क्विक लाइम को जो है जब कोक के साथ हीट करते हैं तो ये कैल्शियम कार्बाइड मिलता है। तो इसमें जो है आपको ज़्यादा ये सारी चीज़ें रिएक्शन याद करने की इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, आपको इनका यूज़ याद करने की ज़्यादा ज़रूरत है। कुछ चीज़ का आप रिएक्शन याद रख सकते हैं, जैसे आप पीओपी का रख सकते हैं कि जिप्सम को पीओपी में कैसे कन्वर्ट होता है, इनका रख सकते हैं। अ, जैसे सुपर फॉस्फेट ऑफ लाइम का ये भी इंपॉर्टेंट है कि प्रिपेयर फ्रॉम द फॉस्फोराइट और बोन ऑफ एनिमल, तो ये सारी चीज़ें। बाकी इतना ज़्यादा जैसे क्विक लाइम को कोक के साथ हीट करेंगे तो इस टाइप के क्वेश्चन नहीं आते। बाकी इसमें आता है कि इनका यूज़ क्या है। तो ये वाटर के साथ रिएक्ट करके एसिटाइलिन बनाते हैं और ये जो है, अ, फ्लेम बनाने में काम आता है फॉर लाइटनिंग पर्पस, तो ये फ्लेम बनाने में लाइटनिंग पर्पस में काम आता है। निट्रोलियम जो है उसको कैल्शियम साइनामाइड कहते हैं और ये एक तरह का नाइट्रोजनियस फर्टिलाइजर है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको डायरेक्ट आ जा सकता है कि निट्रोल, निट्रोलियम क्या है, तो ऑप्शन में में दे दिया जाए कि ये नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर है या फिर अमोनियम सल्फेट है, इस टाइप से चीजें दे दी जाएं। तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट।
ये आपके जो एग्रीकल्चर के क्वेश्चन आते हैं ना पेपर में, वहाँ के लिए भी इंपॉर्टेंट है। जो आपके जैसे वन डे एग्जाम हो गए, आ, आ, जैसे Lower PCS का हो गया, आ, और, और आपके और वन डे एग्जाम हो गए, तो वहाँ एग्रीकल्चर के में आता है। एंड इवन जो आपके UPPSC हो गए या पीसीएस के एग्जाम हो गए, तो उसमें तो डायरेक्ट आपके साइंस वाले पार्ट में आता है, साइंस एग्रीकल्चर वाले में। तो नाइट्रोलियम जो है वो नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर होता है। नेक्स्ट हो गया हाइड्रोलिथ, तो it is use as a ready supply of the hydrogen gas. तो हाइड्रोजन गैस का एज अ रेडी सप्लाई ये यूज होता है। नेक्स्ट है कैल्शियम कार्बोनेट, तो ये नेचर में होता है in the form of the limestone, marble and slaked lime, और ये जो है टूथ पाउडर में यूज होता है, टूथपेस्ट में यूज होता है और व्हाइट वॉशिंग में यूज होता है कैल्शियम कार्बोनेट। नेक्स्ट है आपका कैल्शियम फॉस्फेट, तो कैल्शियम फॉस्फेट का यूज होता है टूथपेस्ट में। नेक्स्ट आपका एलिमेंट है, मेटल है मैग्नीज, तो मैग्नीज के कंपाउंड हो गए पोटेशियम परमैंगनेट, ये ब्लूइश कलर का होता है और इसको रेड मेडिसिन बोलते हैं। ब्लूइश कलर का होता है और इसको रेड मेडिसिन बोलते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कौन से कलर का है और क्या बोला जाता है। तो ये एक एज अ ब्लीचिंग एजेंट है फॉर वुडन सिल्क और use as a colour remover of the oil. ये पहला ये हो गया bleaching agent of the wooden silk, colour remover की तरह यूज होता है ऑयल का, और ये जर्मिसाइड्स और इंसेक्टिसाइड का काम करता है, तभी इसको जो है रेड मेडिसिन बोलते हैं। जर्मिसाइड और इंसेक्टिसाइड को एज अ इंसेक्टिसाइड काम करता है। तो इसमें आ जाए which one of the following is work as a germicide और इंसेक्टिसाइड, तो this is potassium permanganate. Next हो गया मैग्नीज डाइऑक्साइड। तो मैग्नीज डाइऑक्साइड जो है आपका ड्राई सेल में यूज होता है, जैसे आपके टॉर्च हो गया, रेडियो हो गया, ट्रांजिस्टर हो गया, यहाँ जो है आपका सब मैग्नीज डाइऑक्साइड यूज होता है। नेक्स्ट है आपका आयरन। तो आयरन जो है फोर्थ पोजीशन एक्वायर्ड करता है among all the element of on earth crust. तो मैंने आपको बताया था ना कि तो ये था ऑक्सीजन, सिलिकॉन, एल्यूमिनियम, आयरन। तो आयरन जो है आपका फोर्थ पोजीशन एक्वायर करता है among all the elements on the earth crust. ये कहाँ मिलता है आपको? ग्रीन वेजिटेबल्स में and haemoglobin of the blood में, तो यहाँ आपको मिलता है। तो ऐसे बोलते हैं ना, जब आयरन की कमी हो जाती है तो बोलते हैं कि ग्रीन वेजिटेबल्स खाया करो, तो ग्रीन वेजिटेबल्स के अंदर आयरन मिलता है, तो आपका जो हीमोग्लोबिन आ, आ, में ये काम आता है। इसके और क्या हो गए, रेड हेमेटाइट जो F E two O three होता है, ब्राउन हेमेटाइट हो गया, फिर मैग्नेटाइट हो गया, तो ये सारे जो है इसके और हैं। वेराइटीज ऑफ आयरन, आयरन की कौन कौन सी वैरायटी होती है? एक होता है कास्ट आयरन और पिग आयरन। तो अमाउंट ऑफ कार्बन इसमें 2.5% होता है, high, that why it is hard and brittle, hard and brittle होता है। दूसरा इसमें बहुत कम अमाउंट की इम्प्योरिटीज होती हैं।
लोअर क्वालिटी का होता है, स्टील बनाने में, रॉट आयरन बनाने में और यूटेंसिल्स बनाने में ये काम आता है। फिर हो गया रॉट आयरन, ये एक प्योर मेटेलिक आयरन होता है। इसमें जो कार्बन है वो बहुत कम होता है, मतलब जीरो पॉइंट वन टू से one point two five percent, वो, वो अप्रोक्सीमेटली वन परसेंट जो है इसमें कार्बन होता है। ये फॉइल्स बनाने में, जो आपकी शीट्स हो गई, वायर्स बनाने में, उसमें ये काम आता है। फिर स्टील, ये इंपॉर्टेंट है, स्टील का पूछ लिया जाता है, स्टील किस किस का अलॉय है, तो स्टील आयरन का और कार्बन का अलॉय है। तो steel is alloy of iron iron and carbon. तो इसमें स्टील में जो अमाउंट ऑफ कार्बन है वो कास्ट आयरन से कम होता है। फिर एलॉय स्टील होती है, जैसे various name of alloy steel like stainless steel हो गया, क्रोम स्टील हो गया, मैग्नीज स्टील हो गया, टंगस्टन स्टील हो गया। तो आप जैसे स्टेनलेस स्टील देखते हो, आपके मतलब घर में जो यूटेंसिल्स होते हैं वो स्टेनलेस स्टील स्टील्स के होते हैं। तो स्टील्स की जो है अलग अलग वैरायटी होती है, इनके हम कंपोजिशन अभी देखेंगे कि कौन सा किसका होता है। इन ऑर्डिनरी जो आयरन स्टील होती है वो बेसिकली आयरन और कार्बन का मिक्स होती है, लेकिन अगर इसके अंदर जैसे क्रोमियम मिक्स हो जाए, मैग्नी मैग्नीज मिक्स हो जाए या फिर निकल मिक्स हो जाए, तो ये सारी चीजें अगर मिक्स हो जाए तो इसको हम बोल देते हैं एलॉय स्टील। जो आपकी आयरन स्टील होती है वो सिर्फ आपकी आयरन और कार्बन का मिक्सचर होती है, लेकिन अगर इनमें जैसे क्रोमियम, मैग्नीज, निकल और ये सब मिल जाए तो ये एलॉय स्टील हो जाती है। तो एलॉय स्टील के कुछ एग्जाम्पल हैं, जैसे स्टेनलेस स्टील हो गया, तो इसकी स्पेशल कॉम्पोजिशन क्या होती है, इसमें आपका क्रोमियम होता है ट्वेल्व टू फिफ्टीन परसेंट। ये बहुत हार्ड होता है, स्ट्रॉन्ग होता है और जल्दी से इसमें जंग नहीं आता। तो इसलिए जैसे अगर यूटेंसिल्स हैं, यूटेंसिल्स किसी चीज में रस्ट किससे कैसे आता है, एयर एंड मॉइस्चर से। अब हम यूटेंसिल्स यूज करते हैं तो वो तो पानी में धुलते रहते हैं, तो उसमें इतना पानी जो है कांटेक्ट में आता है, अगर वो स्टेनलेस स्टील के नहीं बनाएंगे तो उसमें जंग आ जाएगा। तो स्टेनलेस स्टील इसलिए यूज करते हैं कि does not form rust. Cooking utensils में यूज होता है, इंस्ट्रूमेंट्स में यूज होता है, इन सारी चीजों में जो है आपका स्टेनलेस स्टील यूज होता है। दूसरा हो गया आपका मैग्नीज स्टील। मैग्नीज स्टील में मैग्नीज सिक्स टू सिक्स से फिफ्टीन परसेंट होता है, बहुत हार्ड होता है, फ्री फ्रॉम रस्टिंग होता है, Railway ट्रैक बनाने के काम आता है, स्विचेस बनाने के काम आता है। क्रोम स्टील में क्रोम मियम जो है वो फाइव परसेंट होता है, हार्ड होती है, सेफ वॉल्स बनाने में, बॉल बेयरिंग बनाने में काम आता है, jaw of the stone crushing machine, तो बॉल बेयरिंग वो आपके जब टायर वायर देखते हो ना तो उसमें जो आपके टायर और रिंग्स के बीच में जो छोटे छोटे छल्ले जो होते हैं बॉल बेयरिंग, तो उसमें आपका काम आता है। इनवर्ट जो हो गया वो absence of the expansion characteristic जो यूज होता है in the making of the pendulum of the watches, watches का पेंडुलम बनाने के काम आता है। निकल स्टील जो है बहुत हार्ड एंड इलास्टिक होता है, फ्री फ्रॉम रस्टिंग होता है और ये यूज होता है एक्सेल्स बनाने में, इलेक्ट्रिक वायर बनाने में, एयरक्राफ्ट का ऑटो पार्ट्स बनाने में। नेक्स्ट है आपका टंगस्टन स्टील।
बहुत स्ट्रांग होती है। स्प्रिंग मैग्नेट्स बनाने में, कटिंग टूल्स बनाने में, इन सब में जो है इसका यूज होता है। नेक्स्ट हो गया आपका क्रोम, बॉल्स बनाने में यूज होता है। वेनेडियम स्टील का जो यूज है, वेनेडियम स्टील स्ट्रेंथ बहुत ज्यादा होती है, इसको गियर्स, एक्सल इन सब में बनाने में काम आता है। तो मेन जो है आपका स्टेनलेस स्टील का ध्यान रख लेना, स्टेनलेस स्टील के अंदर क्रोमियम होता है और मैंगनीज स्टील के अंदर तो, तो नाम से ही पता चला है मैंगनीज होता है, nickel steel, nickel, tungsten, tungsten होता है। तो मेन इंपॉर्टेंट ये है स्टेनलेस स्टील याद कर लेना, स्टेनलेस स्टील के अंदर क्रोमियम होता है 12 से 15%। अब कुछ कंपाउंड देख लेते हैं आयरन के। पहला है फेरस सल्फेट, इसको ग्रीन विट्रॉल बोलते हैं, तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। डायरेक्ट आ जाता है कि फेरस सल्फेट को क्या बोलते हैं, ग्रीन विट्रॉल को क्या बोलते हैं, फेरस सल्फेट। ये किसके लिए काम आता है, डाइज बनाने में, इंक बनाने में और मैन्युफैक्चरिंग आयरन डेफिसिट ड्रग्स। तो जितनी भी आपको जैसे आयरन डेफिसिट ड्रग्स होती हैं उनको देने के लिए जो है आपका फेरस सल्फेट यूज होता है। फेरिक क्लोराइड ये आपका लेबोरेटरी रिएजेंट है और ये जो है ब्लड कोगुलेशन के प्रोडक्शन में जो है हेल्प करता है। नेक्स्ट हो गया फेरस सल्फाइड। फेरस सल्फाइड को आप फेक गोल्ड बोलते हैं। तो क्वेश्चन आ सकता है डायरेक्ट कि फेक गोल्ड किसको बोलते हैं, तो ये फेरस सल्फाइड को बोलते हैं। ये preparation of the hydrogen sulphide gas की प्रिपरेशन में यूज होता है। नेक्स्ट हो गया मोहर सॉल्ट, ये ब्लू इंक को बनाने में काम आता है, वेरी इंपॉर्टेंट। लेदर को कलर करने में काम आता है और इंसेक्टिसाइड्स में भी काम आता है। अब दो डिसीज होती हैं आयरन से रिलेटेड, आपके अंदर आयरन की कमी हो जाए या फिर एक्सेस में हो जाए तो एनीमिया तो सबको पता ही होगा। एनीमिया क्या होता है, डेफिशिएंसी ऑफ द आयरन. लेकिन अगर आयरन एक्सेस में हो जाए तो इसको बोलते हैं सिड्रोसिस। तो ये अफ्रीकन कंट्रीज में जो है लोगों को ये डिसीज होती है सिड्रोसिस, मतलब आयरन जो है उनको उनके अंदर एक्सेस में होता है सिड्रोसिस। नेक्स्ट है कॉपर। कॉपर जो है आपका मेटल और ओर दोनों में आ, मिलता है। और इसके हो गए copper pyrite, copper glance, cuprite, azurite. Use किसका होता है, मैन्युफैक्चरिंग ऑफ इलेक्ट्रिक वायर्स और इलेक्ट्रिक अप्लायंस। तो ये तो सबको ही पता होगा, इलेक्ट्रिक वायर्स और अप्लायंस में इसका यूज होता है। अब कुछ अलॉय देख लेते हैं कॉपर के, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कॉपर के अलॉय। पहला हो गया ब्रास। ब्रास क्या होता है, ब्रास होता है कॉपर प्लस जिंक, इसको कंफ्यूज मत हो जाना, कॉपर प्लस जिंक। और ब्रॉन्ज क्या होता है? Copper plus tin. Brass bronze में याद रख, याद रखना, ब्रास होता है जिंक और ब्रॉन्ज होता है टिन। तो brass copper plus zinc making idols, household utensils, इन सब में काम आता है। ब्रॉन्ज का काम आता है कॉइन्स बनाने में, यूटेंसिल्स, इन सब में। फिर होता है आपका जर्मन सिल्वर, इसमें कॉपर और जिंक और निकल यूज होता है। और फिर आपका रोल्ड गोल्ड होता है, इसमें कॉपर और एल्यूमिनियम यूज होता है, ऑर्नामेंट्स बनाने में काम आता है। फिर मोनल मेटल होता है, इसमें कॉपर प्लस निकल होता है। फिर बेल मेटल होता है, इसमें कॉपर प्लस टिन होता है। फिर gun metal, gun metal is important. Gun metal में आपका होता है, देखो गन मेटल अब क्या होता है, गन मेटल में आया कॉपर टिन प्लस जिंक। तो गन मेटल आप ये समझ लो कि ब्रास और ब्रॉन्ज को जो मिला के वो गन मेटल मिलता है। तो कॉपर, टिन एंड जिंक। तो इंजीनियरिंग गुड्स, गन पार्ट्स और इक्विपमेंट और मशीन, इन सब में यूज होता है। फिर डेल्टा मेटल जो होता है कॉपर, जिंक और आयरन, एफ ई आयरन होता है, making propellers of the ship. फिर मुंज मेटल जो होता है कॉपर और जिंक, कॉइन बनाने में, ट्यूब्स बनाने में, कास्टिंग में, ये सब में यूज होता है। डच मेटल जो होता है कॉपर और जिंक होता है, चीप ऑर्नामेंट्स बनाने में काम आता है। और कॉन्स्टेंटन जो है कॉपर प्लस निकल होता है, ये इलेक्ट्रिक अपरेटस बनाने में काम आता है। तो इसमें ज्यादा इंपॉर्टेंट कौन सा है, कॉपर, ब्रास इंपॉर्टेंट है, ब्रॉन्ज इंपॉर्टेंट हो गया, गन मेटल हो गया, बेल मेटल इंपॉर्टेंट होता है। जो बेल मेटल के बर्तन होते हैं उनमें खाना आप खाते हो तो it's very beneficial for you. तो बेल मेटल होता है, इसमें कॉपर प्लस टिन होता है। तो ब्रॉन्ज और बेल मेटल में पता है क्या डिफरेंस है? ब्रॉन्ज में जो है कॉपर का परसेंटेज 88% होता है और बेल में 80% होता है। तो मतलब ये 8% मतलब परसेंटेज इधर उधर कर देते हो तो ब्रॉन्ज और बेल मेटल मिल जाता है। अगर ब्रॉन्ज का कॉपर का परसेंटेज ज्यादा रखोगे तो आपको ब्रॉन्ज मिलेगा, कॉपर का परसेंटेज अगर थोड़ा सा कम कर दोगे तो आपको बेल मेटल मिल जाता है। तो ये जो है ब्रॉन्ज एंड बेल मेटल, इनकी मतलब कंपोजिशन एक ही है, बस परसेंटेज ऑफ the मतलब इनके अंदर जो मिलता है ऑफ the metal वो अलग अलग है। इसके अंदर कॉपर जो है 88% मिलता है और इसके अंदर 80% मिलता है। और दूसरा दोनों में 10 होता है, उसमें 12% हो गया, क्योंकि 88 प्लस 12 तभी 100 होगा, और उसमें 20% हो गया। नेक्स्ट है कंपाउंड्स कॉपर के, तो होता है क्यूप्रिक सल्फेट, इसको ब्लू विट्रॉल बोलते हैं। अभी हमने ग्रीन विट्रॉल पढ़ा था ना, आपको याद होगा, देख कहाँ पढ़ा था, आयरन में पढ़ा था ना ग्रीन विट्रॉल। तो फेरस सल्फेट क्या होता है आपका, green vitriol. Green vitriol is ferrous sulphate.
Blue vitriol is cupric sulphate, याद रखना इसको। कॉपर है, कॉपर का वैसे भी जब आपने देखा होगा रस्ट लग जाता है, कुछ लग जाता है तो उसमें ग्रीन कलर का आपको दिखता है, तो यही ये याद रखना कि जो ब्लू, सॉरी ब्लू कलर का दिखता है, मतलब ब्लू कलर का आपको मिक्सचर और जब आप उसमें डालते हैं तो आपको ब्लू कलर का मिलता है। तो आप यहाँ ध्यान रखना कि ब्लू विट्रॉल जो है वो क्यूप्रिक सल्फेट है और जो ग्रीन विट्रॉल है वो फेरस है। तो cupric sulphate cause blue vitriol and copper sulphate जो है पॉइजन होता है, तभी ये जर्मिसाइड्स और इंसेक्टिसाइड में यूज होता है। तो मिक्सचर जो है कॉपर सल्फेट का और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का, इसको बोलते हैं बॉर्डक्स मिक्सचर। तो क्वेश्चन आ जाए कि बॉर्डक्स मिक्सचर क्या होता है, तो it's a mixture of the copper sulphate and calcium hydroxide, इन दोनों को मिक्सचर को जो है हम बॉर्डेक्स बोलते हैं और ये फंगीसाइड की तरह यूज होता है। तो क्वेश्चन डायरेक्ट आ सकता है कि बॉर्डेक्स मिक्सचर क्या होता है, तो it's a fungicide और ये मिक्सचर होता है कॉपर सल्फेट का और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का। एनहाइड्रस कॉपर सल्फेट क्या होता है, use to examine the presence of the water. अगर एनहाइड्रस कॉपर सल्फेट का यूज करते हैं तो examine the presence of the water. Next हो गया क्यूप्रस ऑक्साइड। तो क्यूप्रस ऑक्साइड जो है काम आता है रूबी ग्लास बनाने में and the manufacturing of the dyes. And white bronze जो है in which there is excess amount of the tin with copper. तो व्हाइट ब्रॉन्ज क्या होता है कि टिन बहुत ज्यादा हो कॉपर के साथ तो उसको व्हाइट ब्रॉन्ज बोलते हैं। फेलिंग सॉल्यूशन जो है वो इंडिकेशन होता है प्रेजेंस ऑफ द एल्डिहाइड. तो मतलब फेलिंग सॉल्यूशन मतलब आप फेलिंग अगर किसी चीज में एल्डिहाइड है और आप उसमें फेलिंग सॉल्यूशन डालते हो तो उसमें आपका जो लिक्विड है उसका कलर चेंज हो जाता है, तो आपको पता चल जाता है कि ये एल्डिहाइड है। तो एल्डिहाइड के प्रेजेंस को जांचने के लिए जो सॉल्यूशन का यूज होता है वो फेलिंग सॉल्यूशन यूज होता है। तो इसमें कॉपर होता है, तो आपको डायरेक्ट आ जाएगा कि फेलिंग सॉल्यूशन से किसकी प्रेजेंस देखी जाती है, तो एल्डिहाइड की, या एल्डिहाइड की प्रेजेंस देखने के लिए हम क्या यूज करते हैं, फेलिंग सॉल्यूशन। फेलिंग सॉल्यूशन में क्या होता है, कॉपर। नेक्स्ट है सिल्वर। सिल्वर के और क्या होते हैं, argentite, horn silver, pyrargyrite. Best conductor of heat and electricity होता है, बिल्कुल सही बात, हीट का भी बेस्ट कंडक्टर है, इलेक्ट्रिसिटी का भी बेस्ट कंडक्टर, बेस्ट कंडक्टर है। यूज इसलिए नहीं करते क्योंकि महंगा होता है। किस चीज को बनाने में काम आता है, ऑर्नामेंट्स को, ऑब्वियसली चांदी के ज्वेलरी, सिल्वर की ज्वेलरी पहनते हैं लोग, तो ऑर्नामेंट्स को बनाने में यूज होता है। सिल्वर के बर्तन भी यूज होते हैं, सिल्वर की क्रॉकरी भी यूज होती है, बर्तन भी यूज होते हैं, यूटेंसिल्स यूज होते हैं, कॉइन्स यूज होते हैं, चांदी के कॉइन्स। तो ये सारी चीज़ों में सिल्वर काम आता है। कंपाउंड इसके सिल्वर क्लोराइड है जिसको हॉर्न सिल्वर बोलते हैं, डायरेक्ट आ जाता है सिल्वर क्लोराइड क्या होता है, तो हॉर्न सिल्वर। फोटोक्रोमेटिक जो ग्लासेस हैं उसको बनाने में यूज होता है। Next silver bromide, everyone knows it is use in the photography. तो पता क्या होता है, सिल्वर ब्रोमाइड जो है आपका सेंसिटिव टू लाइट है, आपका सिल्वर ब्रोमाइड जो है सेंसिटिव टू लाइट है। जब ये जेलेटिन में सस्पेंड हो, सस्पेंड होता है, सस्पेंडेड होता है जेलेटिन में, तो जो सिल्वर ब्रोमाइड, सिल्वर ब्रोमाइड के जो ग्रेन है वो एक तरह का फोटोग्राफिक एमल्शन क्रिएट कर लेते हैं, क्योंकि ये सेंसिटिव ऑफ लाइट है तो ये एक फोटोग्राफिक एमल्शन क्रिएट कर लेता है, तभी ये फोटोग्राफी में यूज होता है। तो कहीं पूछा जाए आपके कि सिल्वर ब्रोमाइड जो है फोटोग्राफी में क्यों यूज होता है, because it is sensitive to light. Silver iodide, this is very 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 important, is used in production of the artificial rain. अब मुझे बताएगा कि एक तो चलिए, वैसे आप लोग कमेंट करते नहीं है, मैं आपको कोई भी क्वेश्चन पूछती हूँ आप कोई कमेंट नहीं करता है, बस ऐसे वीडियो देखी देखी नहीं देखी, आधी देखी, फॉरवर्ड करके देखी, टू एक्स में देखी और पता नहीं, और ऐसी ही निकल लेते हो, कोई कमेंट नहीं करना, कुछ नहीं करना, कुछ पूछा जाए कोई इंटरेक्शन ही नहीं हो रहा है, बस यहाँ से मैं बोलती जाती हूँ, आप लोग सुनते जाते हो, वीडियो बंद कर देते हो और निकल लेते हो। तो अब कोई क्वेश्चन पूछा जाए तो मतलब उसका जवाब देना चाहिए, आपको भी कोई डाउट है तो उसको पूछो नीचे, तभी तो मजा आएगा पढ़ाने में। फिर ऐसे क्या है कि वन वे ऐसे बोलते रहो और फिर बस आप देख दाख के निकल लो। तो silver iodide use in the protection of the artificial and artificial में रेन में होता है। और बताइए आर्टिफिशियल रेन और किस किस चीज से बनती है? आर्टिफिशियल रेन और किस किस चीज से बनती है? एक तो सिल्वर आयोडीन से बनती है, आयोडीन से बनती है, और किस किस चीज से बनती है? तो कमेंट बॉक्स में कर देना, कमेंट बॉक्स में इसका कमेंट कर देना, वरना फिर क्या है, मुझे नेक्स्ट टाइम से मैं क्वेश्चन पूछना बंद कर दूंगी। आप जैसे देख रहे हो देख लेना, कोई इंटरेक्शन ही नहीं, कुछ नहीं, बस मस्त चल रही है ऐसी गाड़ी। सिल्वर नाइट्राइट क्या है? हेयर डाई को बनाने में काम आता है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग ऑफ द सिल्वर में काम आता है, एंड और इसको जो है कलर्ड बॉटल के अंदर रख, रखा जाता है, आ, क्योंकि ये ना जो आ, आप ऐसे ही रखोगे तो ये डिकम्पोज हो जाता है। अब देखो ऐसे बोलते हैं ना, मतलब आपने घर में सुना होगा कि जो अंडा है उसको सिल्वर स्पून से नहीं खाना चाहिए, वो बहुत डेंजरस होता है, क्योंकि जो सिल्वर है वो सल्फर के साथ बहुत जल्दी रिएक्ट करता है और वो एक तरह का ब्लैक कलर्ड सिल्वर सल्फाइड बना लेता है, which is dangerous to us. Black colour का सिल्वर सल्फाइड बना लेता है, which is dangerous to us. Next question हो गया गोल्ड। गोल्ड सबको पता है, सोने के आभूषण।
सोने के आभूषण, तो मेकिंग ऑर्नामेंट्स और सॉल्ट फोटोग्राफ ऑफ गोल्ड भी बनाने में काम आता है। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि प्योरिटी ऑफ गोल्ड सबको ही पता होगा। प्योरिटी ऑफ गोल्ड जो है कैसे होती है, एक कैरेट में मेजर होती है। जो अगर कंप्लीटली प्योर गोल्ड है तो वो 24 कैरेट का होगा। 24 कैरेट का अगर गोल्ड होगा तो वो बहुत ब्रिटल होता है, मतलब आप, आप वो ना बहुत ज़्यादा ब्रिटल होता है, तो आसानी से टूटने के जो है उसके चांसेस रहते हैं। तो क्या करते हैं, गोल्ड में ना थोड़ा सा कॉपर मिला देते हैं उसकी ब्रिटलनेस को थोड़ा सा कम करने के लिए। तो जो हमें मार्केट में नॉर्मली गोल्ड मिलता है वो 23 या 22 कैरेट का मिलता है, जिसमें आप एक या दो पार्ट के जो है कॉपर का इंटरमिक्स कर देते हैं। तो एक या दो पार्ट का कॉपर का इंटरमिक्स करके आप उसको गोल्ड को मार्केट में निकालते हैं, क्योंकि 24 carat gold is very brittle, और इतना ब्रिटल यूज करोगे तो मतलब थोड़ा बहुत पहना हुआ है ना, कुछ बनाया तो थोड़ी देर में टूट टाट के गिर गया, एक तो ऊपर से गोल्ड ऊपर से टूट जाए तो भाई धक्का सा लग जाता है लोगों को। तो 24 कैरेट जो है वो ब्रिटल होता है, थोड़ा सा कॉपर मिलाते हैं उसमें एंड we adjust with 23 और 22 एंड फिर उसके बाद कॉपर इंटरमिक्स कर देते हैं। इतना समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट कंपाउंड, कंपाउंड क्या होते हैं गोल्ड के? ऑरिक क्लोराइड होता है, antidote of the snake poisoning. तो आप अगर कोई जैसे ट्राइबल एरिया में रहता हो या फिर आप देखे होंगे, या फिर आप थोड़े जहाँ जहाँ स्नेक ज़्यादा निकलते हों तो वहाँ इन सब लोगों को पता रहता है कि ऑरिक क्लोराइड यूज़ करना है antidote of the snake poisoning, तो ऑरिक क्लोराइड यूज़ होता है। एक होता है रोज गोल्ड, ये एक तरह का आर्टिफिशियल फॉर्म ऑफ गोल्ड है जो गोल्ड से रिजेंबल करता है। अब यहाँ रोज गोल्ड का एप्पल का फोन मत ले, देख समझ लेना कि रोज गोल्ड का एप्पल का फोन है। तो आर्टिफिशियल फॉर्म ऑफ गोल्ड होता है which resemble with gold and used in making cheap ornaments. तो चीप ऑर्नामेंट्स बनाने में आ, काम आता है। आयरन पायराइट जो है उसको हम फूल्स गोल्ड बोलते हैं। तो ये हमने कंपाउंड ऑफ द आयरन में पढ़ा था ना, आयरन पायराइट इसको फूल्स गोल्ड बोलते हैं, मूर्खों का सोना। नेक्स्ट प्लेटिनम। पहले लोग सिल्वर ज्वेलरी पे जाते थे, फिर गोल्ड ज्वेलरी पे जाते थे, वाइट गोल्ड। अब क्या चलन है, मुझे तो प्लेटिनम बैंड चाहिए।
ठीक है, प्लेटिनम। This met, ये नोबेल मेटल्स का है, सिल्वर गोल्ड प्लेटिनम होता है। नोबेल मेटल्स हमने क्या बताए थे, जो रस्ट नहीं खाते हैं, रस्ट नहीं खाते हैं। ऐसे तो आपने सोने की अंगूठी पहनी, उसमें हाथ वाथ धोए तो चार पाँच दिन बाद देखा तो यार उसमें जंग लग गया। तो, तो नोबेल मेटल्स होते हैं वो रस्ट नहीं खाते हैं। तो silver gold platinum these are the noble metals. तो ये ऑर्नामेंट्स बनाने के काम आते हैं, लेबोरेटरी इक्विपमेंट्स बनाने के काम आते हैं। और tip of the nozzle of the pen जो है वो प्लेटिनम से बनती है। जो पेन की टिप होती है, कुछ कुछ अच्छे अच्छे जो पेन होते हैं, नॉर्मल पेन भी होते हैं उनकी भी, वो प्लेटिनम से बनती है। नेक्स्ट है आपका जिंक। जिंक के और होता है zinc blende, zinc side, calamine. Use किस में होता है? हाइड्रोजन गैस बनाने में <laughs> और गैल्वेनाइजेशन करने में आयरन शीट की, to protected from the rusting. तो हमने बताया था ना कि जब गैल्वेनाइजेशन करते हैं वो किससे करते हैं, आयरन होता है, ऑयल मॉइस्चर लगता है तो उसमें रस्टिंग आ जाती है, तो उससे जिंक की कोटिंग कर देते हैं। एक जिंक की कोटिंग कर दी तो उस पर रस्ट नहीं लगा, तो जिंक की कोटिंग। नेक्स्ट है compound zinc sulphide, white vitriol. तो आपके पास कौन कौन से विट्रॉल हो गए? ग्रीन हो गया, ब्लू हो गया, व्हाइट हो गया। अब तीनों लिख के बताने के कौन कौन से हैं, बिना बैक करे, बिना बैक करे, बिना देखे आप नीचे लिख के बताओगे कि ग्रीन विट्रॉल, ब्लू विट्रॉल और व्हाइट विट्रॉल कौन कौन से होते हैं। व्हाइट तो यहीं लिखा हुआ है, तो दो और लिख के बताने हैं नीचे। Use in the textile industry for soaking cotton threads, cotton threads को में काम आता है। जिंक ऑक्साइड को बोलते हैं फिलोसफर वूल्स। यूज होता है ये फेस क्रीम में, आर्टिफिशियल टूथ में। इन सारे यूजेस की वजह से इसको बोलते हैं चाइनीज व्हाइट और जिंक व्हाइट। तो इन सारी चीजों में ये यूज होता है, आर्टिफिशियल टूथ में, फेस क्रीम में और ये सब में, इसको इसलिए बोलते हैं। लिथोपॉन जो है व्हाइट पिगमेंट होता है जो यूज होता है in preparing the white paint, white paint को बनाने में यूज होता है। जिंक सल्फाइड जो है स्क्रीन को बनाने में काम होता है। जिंक फॉस्फाइड जो है रेड, रेड पॉइजन होता है। This is very important. UPPSC I think twenty twenty में, 2020 में ये डायरेक्ट क्वेश्चन आया था, जिंक फॉस्फाइड क्या होता है, तो is use as a red poison. फिर नेक्स्ट है zinc chloride, electroplating is done to protect costly wooden furniture from germs और insect. Zinc carbonate is use in making medicine of the skin disease, तो स्किन डिसीज की मेडिसिन बनाने में काम आता है।
मर्करी, मर्करी जो है फाउंड होता है in the form of the ores, ore हो गया जैसे आपका चाइना बार हो गया, इन सब में। ये वाटर के साथ रिएक्ट नहीं करता है ना अल्कलाइन के साथ, but it combine easily with the metal. Metal amalgam बनाता है। तो मर्करी जो है वो वाटर के साथ रिएक्ट नहीं करेगा, अल्कलाइन के साथ नहीं करेगा, लेकिन सब सारे मेटल्स के साथ रिएक्ट कर देता है और ये अमलगम बनाता है उनके साथ रिएक्ट करके। तो अमलगम का यही मतलब होता है कि मरकरी प्लस अदर मेटल, मतलब इसी चीज को अमलगम बोलते हैं। मरकरी किसी भी मेटल के साथ रिएक्ट करता है तो वो अमलगम बनाता है। तो the mixture of the mercury with other metal is called amalgam. Simple सी बात। तो ये अगर आप कहीं देखो अमलगम क्या होता है, अब स्पेलिंग सही से लिखो, आधे लोग ये समझ लें कि मैम को स्पेलिंग नहीं आती इसलिए खुचड़ पुचड़ करती रहती है, तो ये इनकी राइटिंग ज़्यादा अच्छी नहीं है। तो अमलगम ठीक ठाक है, रीडेबल है राइटिंग, कोई इतनी कोई बड़ी बात नहीं है। तो कंपाउंड किस कौन कौन से होते हैं? मर्क्यूरस क्लोराइड, ये यूज होता है in the protection of the drug in form of the bed pills, bed pills में यूज होता है, स्लीपिंग पिल्स, मर्क्यूरस क्लोराइड। फिर नेक्स्ट है मर्क्यूरिक क्लोराइड, तो एक कोरोसिव सब्लिमाइट है जो डेडली पॉइजन है, ये यूज होता है germicide in washing surgical instruments before surgical operation. तो सर्जिकल ऑपरेशन से पहले आप जो सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं उनको वॉश करने के लिए जो यूज होता है वो मर्क्यूरिक क्लोराइड होता है। अब कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं मर्करी के। Composition of the metal in which one metal is mercury, तो मैंने आपको बताया था ना मर्करी प्लस मेटल, इसके कंपोजिशन को जो है अमलगम बोलते हैं। मेटल मर्करी जो है कैप्ड होता है आयरन पॉट के अंदर because it does not form amalgam with iron. तो this is a very important thing कि मर्करी किसके साथ अमलगम नहीं बनाता, तो आयरन के साथ नहीं बनाता, ध्यान रखना। नेक्स्ट है ट्यूबलाइट के अंदर mercury vapour and argon gas filled होते हैं। तो ये बहुत बार क्वेश्चन आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि ट्यूबलाइट के अंदर क्या होते हैं। तो क्या होता है, vapour, mercury vapour, mercury vapour plus argon, ये होता है ट्यूबलाइट के अंदर। इमीडिएट राइज एंड फॉल जो बैरोमीटर की रीडिंग में होता है, ये इंडिकेशन होता है of clear weather and prediction of the occurrence of the cyclone. और ये बैरोमीटर के अंदर कौन सी मेटल uh, भरा होता है, this is mercury. Metal mercury को हम क्विक सिल्वर भी बोलते हैं। तो ये मर्करी से रिलेटेड कुछ फैक्ट है जो आपने देख लिए होंगे। दिस इज लेड, ये आपका लेड है। तो लेड के और कौन से होते हैं, गैलेना होता है, क्रूसाइट होता है, एंजेलोसाइट होता है, अलॉय बनाने में काम होता है, एक्यूमुलेटर बनाने में काम आता है, लेड की बुलेट्स होती हैं उसमें काम आता है। कंपाउंड कौन से हो गए, लेड ऑक्साइड जिसको बोलते हैं लिथार्जे, रबर इंडस्ट्री में यूज होता है, मैन्युफैक्चरिंग में होता है, फ्लिंट ग्लासेस की और स्टोरेज बैटरी में, लेड स्टोरेज बैटरीज होती है ना, वहां भी आपका लेड यूज होता है।
नेक्स्ट है लेड डाइऑक्साइड। तो ये कहाँ यूज होता है? मैच इंडस्ट्री में यूज होता है। जो आप जैसे मैच बॉक्स आप देखते हैं तो यहाँ एक स्ट्रिप लगी रहती है और उस पर आप स्क्रैच करते हैं तो वो फायर इग्नाइट होती है। तो इस स्ट्रिप में जो है आपका लेड लगा रहता है। तो making ignition surface of the match box, preparation of K M N O four. Triplumbic tetroxide जिसको रेड लेड बोल रेड लेड बोलते हैं और ये रेड पेंट बनाने में काम होता है। लेड एसिटेट बोलते हैं शुगर ऑफ द लेड और इनऑर्गेनिक शुगर। ये किसमें काम आता है? To examine chloride, sulphide and sulphate radical. Lead acetate paper use to examine the presence of H two S, hydrogen sulphide की काम में यूज होता है। लेड कार्बोनेट को जो है हम व्हाइट लेड बोलते हैं, ये इनसॉल्युबल इन वाटर होता है और किसमें सॉल्युबल होता है? हाइड्रोक्लोरिक एसिड में और नाइट्रिक एसिड में। HCl क्या होता है? हाइड्रोक्लोरिक एसिड और HNO3 होता है नाइट्रिक एसिड। और ये काम किसमें काम आता है? व्हाइट पिगमेंट बनाने में। अब लेड लेड टेट्रा एथाइल, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लेड टेट्रा एथाइल जो है एक मोबाइल लिक्विड स्पेशल स्मेल होती है जो पेट्रोल के अंदर सॉल्युबल होता है। तो ये पेट्रोल के अंदर इसको सॉल्व सॉल्युबल करते हैं और ये एंटी नॉक एजेंट की तरह काम करता है। तो इसको जो है, जो लेड टेट्रा एथाइल है इसको पेट्रोल की के अंदर डालते हैं और ये एंटी नॉक एजेंट की तरह काम करता है। तो एंटी नॉक एजेंट क्या होता है? एंटी नॉक एजेंट जो है आपका एक पेट्रोल या फिर आपका गैसोलीन जो होता है उसमें एक एडिटिव का काम यूज करता है। एक एडिटिव का काम यूज होता है to reduce engine knocking and increase fuel की जो है ऑक्टेन रेटिंग को इंक्रीज करने के लिए। सिंपल सा आप एंटी नॉक एजेंट का सिंपल सा आप काम समझ लो कि जो आपकी इंजन में बार बार नॉकिंग होती है उसको रिड्यूस करता है और जो आपकी फ्यूल की जो ऑक्टेन रेटिंग है उसको बढ़ा देता है। तो इसका काम होता है। तो ये लेड टेट्रा एथाइल जो है उसमें काम होता है। अब एलॉय देख लेते हैं। तो पहला होता है टाइप मेटल, इसमें लेड होता है, फिर टिन होता है, ये होता है, फिर सोल्डर होता है, इसमें आपका टिन और लेड होता है, टिन फिफ्टी टू सेवेंटी परसेंट, फिर प्यूटर होता है, वो टिन एंड लेड होता है उसमें। तो ये जो सोल्डरिंग कट होती है ना, आपने देखा होगा सोल्डरिंग कभी आ, किसी ऐसे मतलब जो पीवीसी होती है, पीवीसी आपने कभी देखी होगी तो आपके आप ऐसे ग्रीन कलर की एक चिप्सी होती है ना, उसमें छोटे छोटे आपके कैपेसिटर लगे रहते हैं, ये सब लगे रहते हैं छोटे छोटे। तो उसमें तो उसको आपने तो पीछे से देखा होगा कि वो ऐसे करके नॉट ऐसे करके लगे रहते हैं, वो आ, आ, आप ऐसे करके नॉट होते हैं पीछे की साइड और वहाँ उसकी सोल्डरिंग करते हैं, तो वो सोल्डरिंग होती है, मतलब वेल्डिंग का ही छोटा भाई है सोल्डरिंग, लेम भाषा में। <laughs> कहीं लिख मत आना कि वेल्डिंग का छोटा भाई सोल्डरिंग। नोट, अब क्या है, fuse water, fuse wire. Fuse wire जो है वो डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट में यूज होता है। जो आपका फ्यूज होता है ना कि फ्यूज उड़ गया, घर में एक फ्यूज लगा होता है, तो फ्यूज जो है डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट में यूज होता है। और ये जो आपका लेड और टिन से बना होता है, लेड और टिन से बना होता है। हम ऑलरेडी ये पढ़ चुके हैं कि मेल्टिंग पॉइंट सारा कंसेप्ट ये हम पढ़ चुके हैं। तो शुरू के आप सेशन देखना फ्यूज वायर वाले, आप इलेक्ट्रिक वाले, तो वहाँ आपको अब समझ में आ जाएगा कि ये लेड एंड टिन से क्यों बना होता है। तो आप पीछे आप देखना। जो जवा माइंस होती हैं वो लेड एंड जिंक माइनिंग है। लेड पाइप जो है not good for drinking water flow होता है, मतलब लेड उसमें कोरोड होके गिरता रहता है, तो वो इट्स लीड टू पॉइजन, तो वो पॉइजन, तो it's not good for health. Lead एक एंड एलिमेंट है। जब आप कोई भी रेडियो एक्टिव रिएक्शन करते हैं या फिर आप, आ, आप, आप न्यूक्लियर फिजन करते हैं, और तो आपको जो सबसे लास्ट में जो एलिमेंट मिलता है वो लेड मिलता है। तो लेड एक एंड एलिमेंट है, जो, जो भी एक नेचुरली अकरिंग जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट है वो अनस्टे-, एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट जो है हमेशा अनस्टेबल फॉर्म में रहता है। वो स्टेबल आने के लिए जो सबसे लास्ट एलिमेंट जो, मतलब एंड एलिमेंट छोड़ता है, मतलब अगर वो लेड में कन्वर्ट हो गया तो मतलब वो अनस्टेबल से स्टेबल में पहुंच गया। तो लेड हमारा एक एंड एलिमेंट है। नेक्स्ट थोरियम सबको पता है आपको, radioactive element does not occur, ये अकर होता है और ऑफ the monazite में, यूज होता है न्यूक्लियर एनर्जी बनाने के लिए, एक्सरे टारगेट के, टंगस्टन फिलामेंट्स बनाने में। यूरेनियम जो है उसको मेटल ऑफ होप बोलते हैं, एंड, uh, यूरेनियम कार्बाइड जो है वो कैटलिस्ट की तरह यूज होता है in the protection of the ammonia, ammonia बनाने में यूज होता है, न्यूक्लियर एनर्जी बनाने में यूज होता है, ड्रग मैन्युफैक्चरिंग बनाने में यूज होता है, तो इन सब में जो है वो यूज होता है। तो मतलब, uh, metal of hope, nuclear energy, जो जितनी सारी एनर्जी प्रोडक्शन होगा उस, uh, न्यूक्लियर यूरेनियम से, तो मेटल ऑफ होप उसको बोला जाता है। यूरेनियम के कुछ, uh, स्टेट हैं, यूरेनियम जैसे 234 हो गया, यूरेनियम 235 हो गया, यूरेनियम 238 हो गया। तो ये, मतलब these are the all are radioactive, और इनकी जो है हाफ लाइफ लिखी हुई है, ये हाफ लाइफ होती है, आगे हम पढ़ेंगे हाफ लाइफ क्या होती है।
तो ये यूरेनियम 238 की सब फोर सेवन बिलियन है, इसकी सेवन ज़ीरो फोर है। तो यूरेनियम 238 की सबसे ज़्यादा हाफ लाइफ होती है। पढ़ेंगे हम इसको, चिंता मत करो, हाफ लाइफ क्या होता है, सब होता है, सब, सब पढ़ेंगे, सब पढ़ेंगे, मतलब इतना पढ़ लेंगे कि क्वेश्चन नहीं छूटेगा एक भी पेपर में। बाकी सब भी क्या पढ़ना है, साइंस, साइंस की कोई लिमिट थोड़ी ना है, लेकिन इतना पढ़ लेंगे कि कोई क्वेश्चन नहीं छूटेगा। प्लू-, प्लूटोनियम जो है हैवी रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, uh, in almost all nuclear reactor about 20 ton plutonium जो है यूज होता है। हिरोशिमा नागासाकी जो है उसमें न्यूक्लियर फिजन बॉम्ब हुआ था, जो एटम बॉम्ब है, uh, उसमें प्लूटोनियम जो है वो यूज हुआ था। अब कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं मेटल से रिलेटेड। अब symbol of tungsten is W, ये तो कोई आपसे पूछेगा ना, इसका मेल्टिंग पॉइंट भी आपसे कोई नहीं पूछेगा। टंगस्टन कहाँ से प्रोड्यूस होता है? Degana mines of the Rajasthan. तो ये ज्योग्राफी का भी क्वेश्चन हो गया आपका, मिनरल एंड लोकेशन का, कि कहाँ से होता है, Degana mines of the Rajasthan. जो फिलामेंट होता है electric bulb is made of of tungsten and the bulb is vacuum to prevent the filament from burning and for a longer life of the bulb. तो टंग्स ये बल्ब होता है, अब तो बल्ब कहीं मिल ही नहीं रहे हैं, क्वेश्चन भी नहीं आएगा, आ भी सकता है, पढ़ लो, चांसेस कम है। तो ये इसके अंदर ये है कि क्या होता है, फिलामेंट किससे बना होता है, टंगस्टन से। यहाँ इसमें वैक्यूम होता है जिससे, जो ये टंगस्टन है, फिलामेंट है, वो बर्न ना हो। तो पूरे टाइम ये जलता रहता है, अगर ये वैक्यूम नहीं होगा तो ये जल जल के राख हो जाएगा। बीडलाइट जो है और ऑफ द जिरकोनियम होता है। The metal zirconium burn in both oxygen and nitrogen. Zirconium जो है has a neutron absorbing characteristic and that's why it is use in atomic reactor. Beryl जो है मेन ओर होता है मेटल बेरिलियम का। फ्रांसीसियम जो है एक रेडियो एक्टिव लिक्विड मेटल है, this is important. Stannous sulphide जो है जिसको मोजाइक गोल्ड बोलते हैं, ये फॉर्म होता है जो यूज होता है पेंट में। टिन जो है एक बेस्ट एलोट्रोपिक डेमोन्स्ट्रेटर है। हैवीएस्ट मेटल अमंग ऑल, इसको हम ऑलरेडी एक बार पढ़ चुके हैं, ऑस्मियम। बेरियम हाइड्रोक्साइड को जिसको बेरेटा वाटर बोलते हैं। बेरियम सल्फेट जो है आपका बेरियम इंडिकेटिव कोड है जो आपका इन द ह्यूमन स्टमक और जो ये एक्सरे टेस्टिंग में यूज होता है। फायर क्रैकिंग में जो ग्रीन कलर होता है वो बेरियम की वजह से होता है। क्रिम्सन रेड कलर जो है स्ट्रेंसियम की वजह से होता है। लिथियम, स्पेलिंग मिस्टेक है, आए होगा। लिथियम जो है वो लाइटेस्ट मेटेलिक एलिमेंट है एंड स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट है। मेटल जैसे सिल्वर हो गया, गोल्ड हो गया, कॉपर हो गया, प्लेटिनम हो गया, ये फ्री स्टेट में अकर होते हैं क्योंकि ये लेस रिएक्टिव होते हैं, जल्दी से किसी के साथ रिएक्ट नहीं करते, ये लेस रिएक्टिव होते हैं। गोल्ड, प्लेटिनम, सिल्वर, मर्करी जो है ये एक नोबेल मेटल्स हैं।
नेक्स्ट हो गया गो, गोल्ड सिल्वर मोस्ट मेलेबल है, शीट्स में कन्वर्ट हो जाते हैं, फॉइल्स में। मर्करी और आयरन जो है दो ऐसे मेटल हैं जो प्रोड्यूस करते हैं ग्रेटर इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस अगर बाकी उसके उस कंपैरिजन में अगर इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस हो तो। मर्करी आयरन जो है वो रेजिस्टेंस प्रोड्यूस करते हैं। तो दीज मतलब जब इलेक्ट्रिक करंट उनमें पास हो जाता है तो उसको वो रेजिस्ट करते हैं। सिल्वर और कॉपर जो है बेस्ट मेटेलिक कंडक्टर हैं of the heat and electricity. और the nature of the oxide of the metal जो है वो ऑक्साइड ऑफ द मेटल क्या होता है, वो बेसिक होता है, अल्कलाइन होता है। जो अनियन और सल्फर के अंदर आप एक पंजेंट स्मेल देखते हैं ना, वो प्रेजेंस ऑफ द पोटेशियम होती है। केमिकल नेम कॉर्नटाइट का वो होता है potassium uranyl budget banded. And isotope cobalt का जो है ट्रीटमेंट के अंदर यूज होता है, जैसे कोबाल्ट सिक्सटी हो गया और ये सब हो गया। स्मेल्टाइट जो है वो निकल का ओर है। निकल जो है एक कैटलिस्ट की तरह यूज होता है in the hydrogenation process of the vegetable oil. तो वेजिटेबल ऑयल जो वनस्पति घी होता है उसको जो बनाते हैं उसमें जो कैटलिस्ट की तरह यूज होता है वो निकल यूज होता है। ओ भाई साहब, एफिल है ये, एफिल टावर, एफिल नहीं है। The base of the Eiffel Tower, which is of the world uh, fame, is constructed the steel और सीमेंट से बना हुआ है। सिंबल ऑफ थूलियम का टीएम होता है। रेडियम जो है एक्सट्रैक्ट होता है from the pitchblende and it was firstly extracted by Madame Curie. Metal जो पैलेडियम है वो मैन्युफैक्चरिंग ऑफ द एयरक्राफ्ट में यूज होता है। गैलीनियम जो है लिक्विड स्टेट में मिलता है। मेटल सेलेनियम जो है फोटो इलेक्ट्रिक में यूज होता है। आयरन जो है काइटोक्रोम में यूज होता है, ये इंपॉर्टेंट है। जियोलाइट जो है softening of the drinking water में यूज होता है। जितने सारे ट्रांजिशन एलिमेंट हैं, पोटेशियम कार्बोनेट जो है उसको पर्ल ऐश बोलते हैं। नाइक्रोम जो है अलॉय है निकल का, क्रोमियम का और आयरन का, ये भी इंपॉर्टेंट है। इलेक्ट्रिक हीटर किससे बना होता है? नाइक्रोम से। क्रोमिक एसिड का जो केमिकल नेम है वो क्रोमियम ट्राइऑक्साइड है। मेटल ब्रिटानिया जो है अलॉय है एंटीमनी का, कॉपर का, टिन का। जो मॉडरेट एक्सप्लोजिव होता है वो मिक्सचर होता है पोटेशियम नाइट्रेट का और चारकोल का। मेटल बैबिट जो है अलॉय है टिन का, एंटीमनी का।
एलिमेंट जो ग्रुप वन होते हैं वो एल्कलाइन होते हैं and element of group two जो एल्कली होते हैं वो एल्कलाइन होते हैं। ये तो ऐसा कुछ नहीं आने वाला है ये। टाइटेनियम को जो है स्ट्रैटेजिक मेटल बोलते हैं because it is used in stronger like steel but weight it is light. तो बहुत स्ट्रैटेजिकली जो चीज़ें यूज होती हैं कि स्ट्रॉन्गर होता है लेकिन लाइट इन वेट। अब बात आई नॉन मेटल्स की। मेटल्स हमने फिनिश कर लिए, सारे मेटल्स हमने पढ़ लिए, इससे एट्थ सेशन में पढ़े थे कुछ मेटल्स और कुछ हमने सेशन नाइन में पढ़ लिए। अब बात आती है नॉन मेटल्स की। हाइड्रोजन द बेसिक कॉन्स्टिट्यूएंट है सन का, स्टार का, हाइड्रोजन होता है। हाइड्रोजन को फ्यूल ऑफ द नेचर बोलते हैं। हाइड्रोजन क्या होता है कि ऐसा इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन इन एटम जिसके अंदर एक प्रोटॉन और एक इलेक्ट्रॉन एग्जिस्ट करता है। तो क्या होता था, नम एक सी ए, ये फॉर्मूला होता था एलिमेंट का। ये क्या होते थे, नंबर ऑफ प्रोटॉन। ये क्या होता था, number of proton plus number of neutron. Hydrogen proton zero, proton one, neutron zero, तो ये हो गया वन वन। तो one proton one electron exist but no neutron exist, है ना। फॉर्मूला यही तो हुआ। एक्स प्रोटॉन कितना है, वन, यहाँ क्या होता है प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, प्रोटॉन कितना है वन, न्यूट्रॉन जीरो, तो हाइड्रोजन कितना हो गया one one. Hydrogenation of oil, तो एक बहुत हाई प्रेशर पे in the presence of the catalyst nickel, hydrogen react with vegetable oil and it transform into a vegetable fat. देखो हाइड्रोजन जो है आपका वेजिटेबल ऑयल के साथ रिएक्ट करेगा in the presence of catalyst nickel. तो कैटलिस्ट हमेशा जब रिएक्शन है उसको ऐसे यूज होता है। तो कैटलिस्ट का मतलब क्या होता है, ये आप बोलते हैं ना कि को, कोई लड़ाई हो गई, जैसे कोई से दो लोगों की लड़ाई हो रही है कि ये कैटलिस्ट की तरह काम कर रहा है लड़ाई में, मतलब उस लड़ाई को बूस्ट कर रहा है, मतलब आग में घी डाल रहा है, वो होता है कैटलिस्ट, किसी चीज को बूस्ट कर रहा है। तो ये निकल जो है वो बूस्ट कर रहा है, तो इससे क्या मिलता है आपको, वेजिटेबल फैट। तो आपको मिलता है वेजिटेबल फैट। हाइड्रोजन में वेजिटेबल ऑयल बनाओगे in the presence of the nickel catalyst, तो इसमें आपको मिलेगा वेजिटेबल फैट।
नेक्स्ट है इसका यूज कहाँ होता है? फ्यूल में यूज होता है, लिक्विड हाइड्रोजन में, रॉकेट्स में लिक्विड हाइड्रोजन की तरह यूज होता है रॉकेट्स में। Production of the ammonia, vegetable ghee बनाने में काम आता है, ये तो हम देख ही लिए थे। ये अपने ही इशारों पे चल रहा है पेन, सुन ही नहीं रहा है, इसका जब मन कर रहा है तब लिख रहा है। चलो ठीक है, देखते हैं कब तक चलता है। फ्यूल की तरह यूज होता है रॉकेट में, production of the ammonia, manufacturing of the vegetable ghee and gasoline बनाने में एंड बलून्स बनाने में। चलो सुधर गया। अब ये जो है filling of the balloon use होता है, स्लाइटली वॉलेटाइल, एंड इसमें मिक्सचर यूज होता है हेलीमियम, हीलियम का, सॉरी हीलियम का एंड हाइड्रोजन का। हीलियम 85%, हाइड्रोजन 15%। एरोप्लेन के अंदर जो है हीलियम गैस जो है उसके टायर में जो है वो फिल्ड होती है। फॉर्म ऑफ हाइड्रोजन कौन से होते हैं? Nascent hydrogen, in chemical reaction suddenly emerge hydrogen. Atomic hydrogen होता है decomposition of the molecular hydrogen जब करते हैं। आइसोटोप जो हाइड्रोजन के होते हैं प्रोटीनियम, ड्यूटीरियम एंड ट्रिटीनियम। तो प्रोटीनियम, ड्यूटीरियम, ट्रिटीनियम, तो ये these are the isotopes of the hydrogen. इसमें आइसोटोप्स में अब जैसे प्रोटीनियम है तो इसमें क्या होता है, प्रोटीनियम के अंदर प्रोटॉन एक होता है, ड्यूटेरियम के अंदर प्रोटॉन एक, न्यूट्रॉन एक, और ट्रिटीनियम के अंदर प्रोटॉन एक, न्यूट्रॉन दो। ये सिंपल सी चीज है, प्रोटोनियम, ड्यूटेरियम, ट्रिटीनियम। अब देखो प्रोटॉन एक हुआ, फॉर्मूला क्या होता था, एक्स जेड ए। ए क्या होता था, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, और ये क्या होता था, प्रोटॉन। यही होता था ना। नहीं याद आ रहा है तो शुरू के सेशन देख लेना, तब यहाँ आके कूदना कि नहीं सीधे सीधे नाइन से मतलब शुरू कर दो चीजें। तो ये फॉर्मूला होता था। तो अब इसमें प्रोटोनियम में क्या होता है, हमारा एलिमेंट क्या है, एक्स क्या होता था हमारा एलिमेंट, तो ये है हमारा हाइड्रोजन। प्रोटॉन कितने हैं, वन, प्रोटॉन हो गया वन, न्यूट्रॉन जीरो, तो प्रोटोनियम कितना हो गया, वन वन, ये हो गया protonium. Deuterium proton one, proton one, neutron one, तो ये कितना हो गया, याद आ रहा है कुछ, ड्यूटेरियम, हम्म, फिर tritium proton one, proton one, nine, neutron two, तो ये कितना हो गया, आ गया होगा मुझे लगता है सबको समझ में। तो ये ये हो गया। प्लूटोनियम के में एटॉमिक नंबर और मास नंबर सेम होता है, तो ये होता है आपका, ये होता है आपका एटॉमिक नंबर और ये होता है आपका मास नंबर, तो दोनों वन वन है तो दोनों सेम है। ड्यूटेरियम को क्या बोलते हैं आप? हैवी हाइड्रोजन, हैवी वाटर भी बोलते हैं इसको, हैवी हाइड्रोजन। ट्रिटेरियम जो है रियली अकरिंग होता है और ये रेडियो एक्टिव सब्सटेंस होता है, तो ये होता है सब्सटेंस। फिर जैसे होता है कंपाउंड ऑफ हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के कंपाउंड, पहला हैवी वाटर, हैवी वाटर का फॉर्मूला होता है डी टू ओ, एंड ये होता है oxide of the deuterium called heavy water, तो ये ऑक्साइड ऑफ द ड्यूटेरियम होता है। नेक्स्ट है ये किस तरह कहाँ यूज होता है, जैसे आपके न्यूक्लियर रिएक्शन होती है तो उसमें जो है आपका ये बेस्ट मॉडरेटर की यूज तरह यूज होता है न्यूक्लियर रिएक्शन में, तो मतलब जो आपकी रिएक्शन है उसको मॉडरेट करने के लिए आपका ये यूज होता है। डेंसिटी जो है हैवी वाटर की ऑर्डिनरी वाटर से ज्यादा होती है। In 5000 parts of the water one part of the heavy water, मतलब आप वाटर के जो है 5000 पार्ट रखोगे तब आपको एक पार्ट जो है हैवी वाटर का मिलेगा, डी टू ओ का। तो ये density of water is then heavy water. मुझे लगता है ये ये तो सबको समझ में आ गया होगा ना, one H one, one H two, one H three. किसी को अगर कोई प्रॉब्लम है तो बता देना, उसको हम नेक्स्ट सेशन में दोबारा समझा देंगे। फिर है हाइड्रोजन पेरोक्साइड। हाइड्रोजन पेरोक्साइड आपका ऑब्टेन होता है by the reaction of the barium peroxide and dilute sulphuric acid, इसको ऑक्सीजनेटेड वाटर बोलते हैं। ये फॉर्म्ड होता है by the exposure of UV rays on the oxygen in the presence of the water vapour. तो exposure of the UV rays in the presence of in the presence of the water vapour. Hydrogen peroxide की एक ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी होती है, ये bleaching action on the silk, wool, hair, soft object, इन सब में यूज होता है। ये जो आपके जितने ऑयल प्लेंट्स पेंट होते हैं उनको ग्लेज करने में यूज होता है, जर्मिसाइड्स में यूज होता है, पेन रिलीवर में यूज होता है, वुंड्स वॉशिंग में यूज होता है, टूथ एंड ईयर वॉशिंग में यूज होता है, fuel of the rocket, submarines, तो यहाँ इन सब चीज़ों का यूज होता है। अब नॉर्मल ऑर्डिनरी वाटर जो एच टू ओ है उसका पी एच वैल्यू जो है वो सेवन होती है। जो प्योर वाटर है वो बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है। तो आप देखते हो ना कि पानी में छूने से करंट निकलता है, तो आप, मतलब इलेक्ट्रिक करंट पास होता है तो आपको करंट लगता है। तो अगर वो आपका प्योर वाटर होगा, बिल्कुल प्योर वाटर, तो जितने भी आपके जो बॉटल्स वाले होते हैं ना, जितने भी आपके क्लेम करते हैं, हिमालय के क्लेम करता है आपको, कुआ जो है सब, वो एक्वा जो है वो सब क्लेम करते हैं, तो उनको उनके पानी में से ना करंट पास करके देख लेना कि अगर करंट लगा तो फिर मतलब वो प्योर वाटर नहीं है। तो जो प्योर वाटर है वो हमेशा बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है। अग-, अगर वाटर थोड़ा सा भी एसिडिक होगा तो फिर वो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होगा। तो मतलब अगर करंट लग रहा है तो वाटर प्योर नहीं है, ठीक है। तो 4 डिग्री सेल्सियस पे जो है डेंसिटी ऑफ वाटर मैक्सिमम होती है और वॉल्यूम कम होती है। अब इसका एक फॉर्मूला भी होता है, density equal to mass upon volume. जिसको नहीं समझ में आ रहा है वो पैनिक मत होना, आ रहा है तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो एट 4 डिग्री सेल्सियस पे डेंसिटी ऑफ वाटर मैक्सिमम होती है। 4 डिग्री सेल्सियस पे डेंसिटी ऑफ वाटर मैक्सिमम जब हुई तो density is inversely proportional, density inversely proportional है, नीचे की साइड है ना, इनवर्सली प्रोपोर्शनल, तो डेंस-, ये डेंसिटी मैक्सिमम हुई तो वॉल्यूम जो है अपना आप मिनिमम हो जाएगा। तो डेंसिटी मैक्सिमम तो वॉल्यूम मिनिमम। तो ये है, मतलब जैसे कभी कभी कंफ्यूज हो जाते हैं ना, जैसे यहाँ से रट के चले जाओगे कि डेंसिटी ऑफ अ वाटर जो है वो मैक्सिमम होती है 4 डिग्री सेल्सियस पे, और एग्जाम में डेंसिटी ना आए वॉल्यूम आ जाए कि वॉल्यूम क्या होती है, तो आप कंफ्यूज होकर बैठोगे यार वॉल्यूम मैक्सिमम थी या मिनिमम थी। अगर ये फॉर्मूला याद आएगा कि density equal to mass upon volume होता है, डेंसिटी से इनवर्सली प्रोपोर्शनल वॉल्यूम रहता है, तो डेंसिटी मैक्सिमम थी तो वॉल्यूम अपने आप भी मिनिमम हो जाएगा, तो याद रहेगा, कंफ्यूज नहीं होगे। रेन वाटर जो है प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ वाटर होता है। तो पहली बरसात तो एसिडिक होती है, पहली बरसात नहीं, उसके बाद की जो बरसात होती है वो प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ वाटर होता है। Ocean 97%, conversion of the water into ice and into vapour जो है एक तरह का फिजिकल चेंज है। अब देखो फिजिकल चेंज, आप यहाँ भी सुन लो आप फिजिकल चेंज और केमिकल चेंज। वाटर है, वाटर है, वाटर है, ये अपने आप ड्रैग हो रहा है। वाटर है, देखो नहीं लिखने तेरा वाटर, ठीक है, वो वाटर है वो आइस में कन्वर्ट हो रहा है, फिर उसके बाद वाटर वेपर में कन्वर्ट हो रहा है। तो इसमें आप किसी केमिकल को नहीं डाल रहे हो, ये नॉर्मली एक जो है फिजिकल चेंज हो रहा है, तो एक नॉर्मल फिजिकल चेंज हो रहा है। भाई ये बहुत मूडी हो रहा है पेन, कर आज नहीं लिखने देंगे। Conversion of the water in ice और वेपर, किसी केमिकल का यूज़ नहीं हो रहा है, एक प्रोसेस है सिंपल। एक पहले वाटर गया सॉलिड, मतलब वाटर जो है लिक्विड है, लिक्विड से आपका नॉर्मल सॉलिड में पहुंचा, सॉलिड के बाद आपका वाटर वेपर में आया, तो this is a normally a physical change.
अरे ये तो कहाँ ले गया। अब टाइप्स ऑफ वाटर देख लेते हैं। हार्ड वाटर, हार्ड वाटर जो है पीने के लिए सही नहीं होता है, हार्मफुल फॉर हेल्थ होता है। इसके अंदर chloride, sulphate, bicarbonate of the calcium and magnesium dissolve होते हैं। तो अगर क्वेश्चन आ जाए कि हार्ड वाटर के अंदर क्या मिलते हैं, chloride, sulphate and bicarbonate of the calcium and the magnesium. Hard water होता है तो जो आपका सोप होता है वो लेदर प्रोड्यूस नहीं करता। तो झाग होते हैं ना, झाग, तो अगर पानी अगर आपका हार्ड होगा तो वो आप कितना भी उसके अंदर सर्फ डालते रहो, कोई सा भी ले आओ, सर्फ एक्सेल ले आओ, एरियल ले आओ, कोई भी ले आओ, वो झाग नहीं देगा। तो hard water does not produce the lather. Soft salt water good for the drinking, and जो वॉशिंग सोप होती है वो लेदर प्रोड्यूस कर देती है। नेक्स्ट है हार्डनेस ऑफ द वाटर कैसे होती है। एक तो होती है परमानेंट हार्डनेस, तो क्लोराइड और sulphate, due to chloride and sulphate of the calcium and magnesium salt, ये आपको हार्डनेस मिलती है। तो आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जा सकता है परमानेंट हार्डनेस। तो क्लोराइड और सल्फेट किसके, कैल्शियम के और मैग्नीशियम के, कैल्शियम के और मैग्नीशियम के। ये कैसे रिमूव होता है? By mixing sodium carbonate and sometime by boiling the hard water by means of the distillation. उबालने से पानी या फिर उसके अंदर सोडियम कार्बोनेट मिक्स कर दो तो हार्डनेस रिमूव हो जाती है। जो मेथड होता है हार्डनेस रिमूव करने का उसको बोलते हैं परम्यूटेट मेथड। तो ये इंपॉर्टेंट है, परम्यूटेट मेथड जो है मेटर जो हार्डनेस है उसको रिमूव करने के लिए होता है। टेम्परेरी हार्डनेस क्या होती है? जब bicarbonates of the calcium magnesium salt remove by boiling it. Boiling हो गया, बिलिंग कहाँ से आ गया, boiling it. Bicarbonate of the calcium and magnesium salt remove by boiling it. अगर सोडियम कार्बोनेट है, अगर आपका मिक्स्ड होता है वाटर के अंदर और फिर उसके बाद उसको बॉयल किया जाता है तो हार्डनेस जो है रिमूव हो जाती है। सही है। नेक्स्ट पढ़ते हैं, लास्ट स्लाइड है, थोड़ा पेशेंस बना के रखो। कर लिया हमने, फिनिश हो गया ये। फैक्ट्स, वाटर जो है यूनिवर्सल सॉल्वेंट है और बेस्ट सॉल्वेंट है। प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ आइस क्या होता है? ब्लू आइस होता है। कहाँ मिलती है? ग्रीनलैंड के अंदर होती है और इसको जो है विस्की और वाइन बनाने में यूज होती है। तो ब्लू आइस जो है वो आपकी वाइन और विस्की बनाने में यूज होती है। अगर आपका ऑर्डिनरी जो है कंटेनर में बहुत लॉन्गर टाइम के लिए बॉयल हो तो एक वाइट लेयर बना लेता है।
अब जैसे अब ऑर्डिनरी आपका वाटर है और वो बहुत देर तक जैसे कंटेनर में आपका बॉयल होता रहे, आप कभी देखा होगा पानी रख के जैसे किसी वेसल में रख के भूल जाओ और बहुत देर तक वो बॉयल हो तो उसके आप लेयर में देखते हो ना एकदम सफ़ेद सफ़ेद सा ऐसे डिपॉजिट सा हो जाता है। तो वो सफ़ेद इसलिए डिपॉजिट होता है क्योंकि इस वाटर के अंदर जो है कैल्शियम और मैग्नीशियम प्रोड्यूस होता है। तो वो कैल्शियम मैग्नीशियम जब पानी आपका इवेपोरेट होता है तो वो कैल्शियम मैग्नीशियम जो आपके अंदर जो आपका वेसल होता है, यूटेंसिल होता है, उसमें वो चिपक जाता है। तो वो कैल्शियम और मैग्नीशियम की वजह से होता है। तो ये याद रखना, कैल्शियम और मैग्नीशियम। नेक्स्ट है आपका वाटर जो है एग्जिस्ट होता है लिक्विड स्टेट में because of hydrogen bond. तो हाइड्रोजन बॉन्ड की वजह से जो है वाटर जो है लिक्विड स्टेट में एग्जिस्ट होता है। नेक्स्ट एक तरह का होता है पॉली वाटर। तो poly water is a chemical composition as ordinary water and hair shaped capillary, मतलब कंपोजिशन जो है ऑर्डिनरी वाटर की तरह होती है। It is most dangerous substance on the earth surface. तो ये बहुत ज़्यादा मोस्ट डेंजरस सब्सटेंस है अर्थ सरफेस में। बाकी ये प्रीलिम्स इंटीग्रेटेड कोर्स है, आप इस नंबर पे व्हाट्सएप करके इसको ज्वाइन कर सकते हैं। एंड ये प्रीलिम्स, ये इंटीग्रेटेड कोर्स है प्री और मेंस का, और ये प्रीलिम्स का है। तो इंग्लिश मीडियम है, बैच स्टार्ट 27 जून से हुआ था। यहाँ सारी डिटेल्स लिखी हुई हैं, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी ये 90 day mains answer writing program है, सारी डिटेल्स यहाँ लिखी हुई हैं, आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। और आप नीचे एक पीडीएफ होगी तो वहाँ आप देख सकते हैं कि पिछली बार जो मेंस के क्वेश्चन कैसे प्रिडिक्ट हुए थे। तो जीएस पेपर वन में ही out of ten questions out of the twenty predict हो गए थे। और टेलीग्राम क्विज होता है, free Telegram quiz, Telegram channel ACUPPSC पे, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप कोई भी एग्जाम दे रहे हैं तो आपके जितना आपके मिसलेनियस टॉपिक्स हैं, आपके करंट अफेयर्स हैं और जितना आपके चीज़ें हैं वो सारी यहाँ से आपकी कैटर हो जाएंगी। तो एक डेली क्विज होता है, तो आप इसको ज़रूर ज्वाइन करिए एंड इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। Thank you and all the best. बाकी आप ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए यहाँ आपको सारी डिटेल है, आप देख सकते हैं। Thank you and all the best.